सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 13 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में 10वां मित्र शक्ति अभ्यास 2024 का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा श्रीलंका में। पहले हम बात करते हैं कौन सा एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज का नाम है मित्र शक्ति एक्सरसाइज, जो कि एक थल सेना अभ्यास है। किस किस के बीच? भारत और श्रीलंका के बीच में। कहां पे हुआ? श्रीलंका के मदुरु ओया में। और हमने कहा 2024 में ये इसका 10वां संस्करण है। इसका ये जो पहला संस्करण है ये 2012 में हुआ था। पिछले साल, अ, 2023 में इसका नवा संस्करण ये भारत में हुआ था, पुणे में, और अभी श्रीलंका में हुआ। और इस बार भारत की तरफ से राजपूताना राइफल्स के 106 जवानों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। तो ये तो हमने क्वेश्चन की बात कर ली सारी। वैसे श्रीलंका की बात हुई है, मैं आपको पहले श्रीलंका के स्टैटिक बताऊंगा, उसके बाद 2024 में जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज हमने जनवरी से अभी तक पढ़ी है वो सारी मैं आपको रिवाइज कराऊंगा। तो पहले चलते हैं श्रीलंका। ये रहा मैप में, मैप में श्रीलंका। देखो दो कैपिटल देखने को मिलेगी, कोलंबो जुडिशियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोटे लेजिस्लेटिव कैपिटल है। प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने हैं और प्रेसिडेंट है रनिल विक्रमसिंघे। वैसे, अ, श्रीलंका के साथ स्लाइनेक्स नाम का एक्सरसाइज भी करते हैं हम, और एक दोस्ती एक्सरसाइज भी करते हैं, लेकिन इसमें तीन देश होते हैं, श्रीलंका, भारत और मालदीव। अभी 2024 में हुआ था ये, मालदीव में हमने किया था। और आप देखोगे यहाँ पे भारत और श्रीलंका के बीच में जो ये खाड़ी है इसको कहते हैं पाक स्ट्रेट, पाक जल डमरू मध्य। तो ये तो श्रीलंका के स्टैटिक हो गए। अब मैं आपको रिवाइज कराऊंगा मिलिट्री एक्सरसाइज 2024 के, और बहुत सारे स्टूडेंट्स को तो ये याद भी हो चुके होंगे अगर आप रेगुलर हमारी क्लास अटेंड करते हो तो। तो जब मैं साथ-साथ बोलूं तो मेरे साथ-साथ बोलने की कोशिश करना ताकि चीजें आपको याद रहे। तो देखो इस साल का जो पहला एक्सरसाइज था वो था डेजर्ट साइक्लोन एक्सरसाइज, भारत और यूएई के बीच में हुआ था ये राजस्थान में। फिर सहयोग काजिन एक्सरसाइज हुआ जापान के बीच में चेन्नई में। अयुथया एक्सरसाइज भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ था, ये पहली बार हुआ था। और साइक्लोन एक्सरसाइज इस बार दूसरा संस्करण था, ये भारत और इजिप्ट के बीच में हुआ इजिप्ट में। खंजर एक्सरसाइज भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। स्टीड फास्ट डिफेंडर एक्सरसाइज का आयोजन नाटो ने किया था। डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज का आयोजन भारत, फ्रांस और यूएई के बीच में हुआ था अरब सागर के ऊपर। सदा तंसीक अभ्यास का आयोजन भारत और सऊदी अरब के बीच में हुआ था, ये राजस्थान में। और वायु शक्ति एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया था पोखरण राजस्थान में। Milan exercise Indian naval force ने आयोजन किया था, लगभग 50 देशों ने हिस्सा लिया था, विशाखापत्तनम में हुआ था। बाकी दोस्ती अभ्यास हमने कहा भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच में हुआ, ये मालदीव में। समुद्र लक्ष्मण एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के बीच में हुआ विशाखापत्तनम में। सी डिफेंडर एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये, अ, अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में। कटलेस एक्सप्रेस एक्सरसाइज, अ, लगभग 16 देशों ने हिस्सा लिया था, ये सेशल्स, ये सेशल्स के पोर्ट विक्टोरिया में भारत ने भी हिस्सा लिया, भारत की तरफ से आईएनएस तीर ने। और सेशल्स के साथ हमने अलग से एक्सरसाइज किया था जिसका नाम लेमितिये एक्सरसाइज है, सेशल्स में ही। टाइगर ट्रैम्प एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। <clears throat> और गगन शक्ति अभ्यास इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया था। धर्मा गार्जियन एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ ये राजस्थान में। बाकी डस्ट लेक एक्सरसाइज का आयोजन भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ ये उज्बेकिस्तान में। अभी सागर कवच एक्सरसाइज हुआ था, सभी समुद्री सुरक्षा एजेंसियों ने इसमें हिस्सा लिया था लक्षद्वीप में। और विक्टस हेज की बात करेंगे तो अंतरिक्ष में पहली बार युद्ध अभ्यास करने की घोषणा की थी अमेरिका के स्पेस फोर्स ने, उसका नाम ये विक्टस हेज रखा था। पूर्वी लहर अभ्यास भारतीय नौसेना ने आयोजन किया था भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। गगन स्ट्राइक सेकंड भारतीय सेना और वायुसेना ने आयोजन किया था पंजाब में। शक्ति अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में हुआ था मेघालय के उमरोई में। तारकश अभ्यास भारत अमेरिका के बीच में हुआ कोलकाता कोलकाता में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज ये बहुत सारे देशों के बीच में हुआ था, ये भारत ने भी हिस्सा लिया था। और कहाँ पे? अलास्का अमेरिका में हुआ था, ये अमेरिका आयोजन करता है। उसी तरह से रिम्पेक एक्सरसाइज का आयोजन भी अमेरिका करता है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास से बहुत सारे देश हिस्सा लेते हैं। भारत ने भी हिस्सा लिया था, भारत की तरफ से आईएनएस शिवालिक ने हिस्सा लिया था। हवाई अमेरिका में हुआ था। बाकी जिमेक्स अभ्यास भारत जापान के बीच में हुआ जापान में। तरंग शक्ति अभ्यास इंडियन एयरफोर्स इसका आयोजन कर रहा है और लगभग 10 देशों ने हिस्सा लिया है इसमें। दो पार्ट में हो रहा है ये, तमिलनाडु और राजस्थान में। हॉपेक्स अभ्यास भारत और मिस्र के बीच में हुआ, ये कहाँ पे? मिस्र में ही। मैत्री अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में, कहाँ पे? थाईलैंड में। और उदार शक्ति अभ्यास पड़ा था भारत और मलेशिया के बीच में हुआ ये मलेशिया में। तो ये 2024 के इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं। बार बार मैं आपको जब भी एक्सरसाइज का प्रश्न आता है ये शीट लगभग आपको हमेशा रिवाइज कराता हूँ, और इसीलिए अगर आप रेगुलर रहते हो crack exam चैनल पे तो ये साथ चुके होंगे। और अभी आप ही में से कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे बताया, अभी बिहार पुलिस का एग्जाम था तो वहाँ पे शायद दो मिलिट्री एक्सरसाइज से दो प्रश्न देखने को मिले थे, और उन स्टूडेंट ने बताया कि इतनी बार हम रिवाइज करते हैं कि मेरे को ये चीज़ें यहीं पे याद हो गई, और उन्होंने वो प्रश्न आराम से सही कर दिए। उसके अलावा और भी प्रश्न थे, लेकिन मिलिट्री एक्सरसाइज की बात चल रही तो उसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो रिविजन का ये फायदा होता है, ये कॉन्फिडेंस आपको देता है एग्जाम टाइम पे। जब आपसे क्वेश्चन बनते चलते हैं ना तो इतना कॉन्फिडेंस आपको आ जाता है कि एक ऐसा क्वेश्चन जो आपको लग रहा होगा कि यार ये तो मुझे नहीं आता, तो कैसे ना कैसे जुगाड़ बिठा करके एलिमिनेशन प्रोसेस को यूज करके वो आप पहुंच ही जाते हो उसके आंसर के नज़दीक। लेकिन अगर देखना कभी एग्जाम में आप डिमोटिवेट हो जाओ, घबरा जाओ, तो आते हुए क्वेश्चन आपको लगते हैं कि ये तो मेरे को नहीं आ रहा। तो पढ़ना नहीं पढ़ना अलग बात है, लेकिन आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब चीज़ों का आप ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन करोगे। और अब तो आपके रिवीजन के लिए मैंने इतनी सारी चीज़ें लेकर के आ रहा हूँ, सारी चीज़ें लेकर के आ रहा हूँ, तो आप उन्हें देखना स्टार्ट करें। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में दृष्टि बाधित ग्राहकों के लिए किसने अभी ब्रेल डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? तो आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक ने। तो अभी पंजाब नेशनल बैंक ने दृष्टि बाधित कस्टमर्स के लिए पीएनबी अंतः दृष्टि ब्रेल डेबिट कार्ड लॉन्च किया है। ये contactless debit card RuPay network पर उपलब्ध है। मतलब ये जो डेबिट कार्ड है ये दृष्टिबाधित लोगों के हिसाब से बनाया गया है जो लोग देख नहीं सकते। इसमें ब्रेल डॉट्स का इस्तेमाल किया गया है ताकि वो आसानी से कार्ड को इस्तेमाल कर सके। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछता कि बताओ आरबीआई ने नोटों यानी कि करेंसी की पहचान के लिए दृष्टिबाधित लोगों की मदद के लिए, सहायता के लिए कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया था, तो आंसर होगा मनी। उसके अलावा अगर पूछे कि दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो स्टेशन जिसे आप रेडियो अक्ष कहते हो, ये कहाँ पे लॉन्च किया गया था? नागपुर में। और अगर एक डे में आपसे पूछूं वर्ल्ड ब्रेल डे कब होता है, तो याद रखना 4 जनवरी को होता है। पहले पंजाब नेशनल बैंक की बात करें, स्थापना होती है 1894 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, एमडीसीओ अतुल कुमार गोयल है और टैगलाइन होती है the name you can bank upon. आपको याद होगा अभी पंजाब नेशनल बैंक ने ही इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सिक्योरिटी के लिए सेफ्टी रिंग नाम से एक फीचर लॉन्च किया था। बाकी देखो ऑप्शन में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसने एमएसएमई सहज योजना शुरू की थी जिसमें स्मॉल जो इंडस्ट्रीज उद्योग होते हैं उनको 15 मिनट में 1 लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा। आईसीआईसीआई बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए prepaid Sapphiro forex card launch किया था और IndusInd bank wrestle for glory CSR पहल इसने शुरू की थी। तो ये पॉइंट्स यहां से ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने अग्निवीरों के लिए कारगिल पैकेज की घोषणा की है, तो आंसर होगा राजस्थान। तो अभी राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं भजनलाल शर्मा, अभी उन्होंने अग्निवीरों के लिए कारगिल पैकेज की घोषणा की है। मतलब अगर कोई अग्निवीर शहीद हो जाता है और वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो उस शहीद जवान को, तो उस शहीद जवान के आश्रितों को, मतलब जो उस पर निर्भर है, उन्हें कारगिल पैकेज के तहत मुआवजा मिलेगा। कितना? जैसे उस शहीद की पत्नी को 25 लाख रुपए नकद मिलेंगे, 25 बीघा नहर के किनारे जमीन मिलेगी, सरकारी नौकरी मिलेगी, बच्चे हैं तो मुफ्त में शिक्षा मिलेगी, माता पिता को 5 लाख रुपए की एफडी करा के दी जाएगी और रोडवेज बसों में मुफ्त यात्रा की सुविधा उनको दी जाएगी। ये है इस कारगिल पैकेज में जो कौन दे रहा है? राजस्थान। अभी राजस्थान समेत कई बीजेपी राज्यों ने अग्निवीरों को पुलिस भर्ती में आरक्षण देने का भी ऐलान किया था और उससे पहले आपने सुना होगा बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, सशस्त्र सीमा बल और सीआईएसएफ में अग्निवीरों को 10% आरक्षण भी देने की घोषणा की थी। अच्छा, ये जो अग्निपथ योजना है, कब से आपने इसके बारे में सुना, यानी कि कब से लॉन्च हुई थी ये? 2022 में लॉन्च हुई थी। इसके तहत आर्मी, नेवी या एयरफोर्स, यहाँ पे 4 सालों के लिए नौजवानों को कॉन्ट्रैक्ट बेस पे पहले भर्ती किया जाता है, फिर 4 साल के बाद जिनका परफॉर्मेंस अच्छा होता है ऐसे 25% अग्निवीरों को तो परमानेंट कर दिया जाता है, बाकियों को भेज दिया जाता है। तो याद रखना हमने पढ़ा अभी अग्निवीरों के लिए कारगिल पैकेज की घोषणा की किसने? राजस्थान ने। राजस्थान की कैपिटल जयपुर है। मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा और अभी नए गवर्नर बन गए हैं यहाँ पे, हरिभाऊ बागड़े नाम है। और दुनिया का पहला ओम आकार का मंदिर ये आपको राजस्थान में मिलेगा, पाली जिले में। और राजस्थान की पहली महिला मंत्री थी जो कमला बेनीवाल, इनका निधन हो गया। भारत का पहला वेटलैंड सिटी ये आपको मिलेगा उदयपुर में ही। आपको याद होगा ये प्रश्न मैंने आपको कई बार रिवाइज कराया, अभी बिहार पुलिस वाले एग्जाम में ये प्रश्न आया था आपके। तो इंपॉर्टेंट जो प्रश्न होते हैं मैं वही आपको रिवाइज करवाता हूँ, फालतू प्रश्न नहीं करवाता हूँ, ये आप देखेंगे भी सही, ठीक है। तो अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी एनआईआरएफ रैंकिंग 2024 के अनुसार देश का सर्वश्रेष्ठ मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट कौन सा है? मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट पूछ रहे हैं, तो आंसर होगा आईआईएम अहमदाबाद। एनआईआरएफ मतलब नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2024। इसे तैयार कौन करता है? इस रैंकिंग को तैयार करता है शिक्षा मंत्रालय। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। शिक्षा मंत्री कौन है हमारे? धर्मेंद्र प्रधान। और इस बार इस रैंकिंग का ये नवा संस्करण है। अलग अलग कैटेगरीज में ये रैंकिंग जारी होती है, जैसे कि इंजीनियरिंग कैटेगरी में टॉप पर आईआईटी मद्रास है, वहीं यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, विश्वविद्यालयों की रैंकिंग में आईआईएससी बंगलुरु टॉप पर है। ओवरऑल इंस्टीट्यूट्स की रैंकिंग में आईआईटी मद्रास टॉप पर है, तो दूसरे स्थान पर आईआईएससी बंगलुरु है। मैनेजमेंट कैटेगरी में बात करोगे तो आईआईएम अहमदाबाद, यही प्रश्न था हमारा। मेडिकल कॉलेजेस की लिस्ट में बात करोगे तो एम्स दिल्ली टॉप पर है। कॉलेजेस में बात करोगे तो हिंदू कॉलेज जो दिल्ली में है वो टॉप पर है। तो इस तरह से कुछ चार पांच मैंने आपको कैटेगरी यहाँ पे करवा दी है। वैसे देखा देखा जाएगा या देखने जाओगे तो टोटल थर्टीन कैटेगरीज है, तो इतनी आप ध्यान में रख लो अभी, ये इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री निजुत मोइना असोनी योजना को शुरू किया है? तो आंसर होगा असम ने। तो असम के जो मुख्यमंत्री है हेमंत बिस्वा शर्मा, अभी उन्होंने असम के गुवाहाटी में 2026 तक असम में बाल विवाह का मुकाबला करने के उद्देश्य से एक मासिक वित्तीय सहायता योजना को शुरू किया है। इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री निजुत मोइना असोनी योजना। क्या होगा इसमें? लड़कियों को वित्तीय सहायता दी जाएगी अगर वो आगे पढ़ाई करती हैं तो। तो अगर वो आगे पढ़ाई करेंगी तो वो चाहे वो पैसे के लिए करें कि हमें हर महीना पैसा मिलेगा, चाहे उनके परिवार कहें कि यार बच्ची को आगे पढ़ाएंगे तो पैसे आएंगे घर में, तो इनका बाल विवाह नहीं करते। तो हो गया सॉल्यूशन का समाधान। तो यही इनका उद्देश्य है। किस प्रकार से पैसे मिलेंगे ये भी देख लो। इन्होंने कहा अगर आप ग्यारहवीं में एडमिशन लेते हो और बारहवीं पास करने तक आपको हर महीने हजार रुपये मिलेंगे। फिर ग्रेजुएशन करते हो तीन साल का या चार साल का जो भी होता है, हर महीने उसमें आपको साढ़े बारह सौ रुपये मिलेंगे। फिर अगर कोई पोस्ट ग्रेजुएशन भी करता है तो जब तक आपकी पीजी चलती रहेगी आपको हर महीने पच्चीस सौ रुपये मिलते रहेंगे। तो ये है इस योजना में, अच्छी योजना है। किसने शुरू किया? असम ने।
तो ये रहा मैप में असम। कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा और गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। आपको याद होगा असम ने ही अमृत वृक्ष आंदोलन एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और मोइदम ये असम में है, अभी ये भारत का फोर्टी थर्ड नंबर का वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना था, याद रखना। और असम में ही दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा लगाया गया था असम के गुवाहाटी में। पूर्वोत्तर का पहला कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट, इसका भी उद्घाटन असम में ही किया गया था। और नदियों में नाइट नेविगेशन मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च करने वाला पहला राज्य भी असम है। और हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह, उन्होंने असम के ब्रेव हार्ट लचित बोरफुकन पर एक बुक को लॉन्च किया था और उसे लिखा था अरूप कुमार दत्ता ने। और इन्हीं के नाम पर यानी कि लचित बोरफुकन के नाम पर ही या इनकी ही एक स्टेचू स्थापित की गई थी असम में, वो मोदी जी ने की थी और उसकी ऊंचाई 125 फुट है। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान में रखना असम से। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसने मी डेविस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। तो अभी डब्ल्यू एच ओ ने मी डेविस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। मी डेविस का मतलब हो गया मेडिकल डिवाइसेज इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसे चिकित्सा उपकरणों के बारे में जानकारी के लिए बनाया गया है। इसमें 2301 प्रकार के चिकित्सा उपकरण जो मेडिकल डिवाइसेज होते हैं उनकी जानकारी मिल सकेगी। तो याद रखना ये मी डेविस प्लेटफॉर्म को डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया है। किस लिए लॉन्च किया है? मेडिकल डिवाइसेस की जानकारी अगर आप लेना चाहते हो तो वो यहां से आपको मिल जाएगी। डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं। देखो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 में और 7 अप्रैल को इसीलिए वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस अधानोम गेब्रेयेसस। आपको याद होगा अभी डब्ल्यू एच ओ ने सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एक A I digital health promoter launch किया था, उसका नाम सारा है। और गिरीश चंद्र मुर्मू इनको 2027 तक यानी कि 4 सालों के लिए डब्ल्यू एच ओ का बाहरी लेखा परीक्षक बनाया गया था। उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने बताओ किसे दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक बनाया था? साइमा वाजिद को। और अभी डब्ल्यू एच ओ ने निमहंस नाम का एक संस्थान है भारत का, उसको नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया था। अब ये जो नेल्सन मंडेला पुरस्कार है इसको आप कंफ्यूज मत करना Nelson Mandela life time achievement award से, जो अभी विनोद गणात्रा को दिया गया था फिल्मों में उनके योगदान के लिए, वो अलग है। अच्छा मुझे ये बताओ अभी भारत के बाहर पहला जन औषधि केंद्र का उद्घाटन हमारे विदेश मंत्री साहब है सुब्रमण्यम जयशंकर, उन्होंने कहाँ पे किया था? मॉरिशस में किया था। और वैसे डब्ल्यू एच ओ का मेनिनजाइटिस को खत्म करने का लक्ष्य कब का है? 2030 का है। मेनिनजाइटिस अभी न्यूज में था क्योंकि मेनिनजाइटिस टीका पेश करने वाला या उसे यूज करने वाला भी पहला देश ये नाइजीरिया बना था। और, और उस टीके का नाम, वैक्सीन का नाम है मैन फाइव सीवी। तो डब्ल्यू एच ओ से संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज करा, इनको ध्यान में रखना। ये बिल्कुल लेटेस्ट करंट अफेयर है। हम अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस आईआईटी ने लाइव लोकेशन ट्रैकिंग के लिए ई शूज विकसित किए हैं? तो आंसर होगा आईआईटी इंदौर। तो अभी आईआईटी इंदौर ने फौजियों के लिए इनोवेटिव टेक्नोलॉजी से खास जूते तैयार किए हैं। इन जूतों को पहनकर चलने से न केवल बिजली बन सकती है, बल्कि रियल टाइम में सैन्य कर्मियों के लोकेशन का भी पता लगाया जा सकता है। ये जूते tribo electronic nano generator technology से बनाए गए हैं, जिसके कारण ही इन्हें पहनकर चले हर कदम से बिजली बनेगी। ये बिजली जूतों के तलों में लगाई गई एक मशीन में स्टोर होगी, जिससे छोटे डिवाइसेस चलाए जा सकेंगे। इसके अलावा ये जूते जीपीएस और रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन की टेक्नोलॉजी से लैस है, जिसकी मदद से रियल टाइम में सैन्य कर्मियों की लोकेशन पता लगाई जा सकती है। तो किसने डेवलप किए ये ई शूज, याद रखना, आईआईटी इंदौर ने। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी आईआईटी मद्रास ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर यानी कि भारत के बाहर अपना पहला कैंपस कहाँ पे स्थापित किया, तो अफ्रीका में। अफ्रीका में जो देश है तंजानिया, वहां पे। और यहाँ पे पहली महिला डायरेक्टर बनाई गई है प्रीति अगलायम इनका नाम है। और पूछूं देश का पहला आईआईटी सैटेलाइट कैंपस ये कहाँ पे विकसित होगा, तो आंसर होगा उज्जैन में। तो ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस यानी कि इंटरनेशनल यूथ डे ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 12 अगस्त। तो हर साल 12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे के रूप में मनाया जाता है। पहली बार 2010 में मनाया गया था। थीम क्या है? क्लिक से प्रगति तक सतत विकास के लिए युवा डिजिटल मार्ग। अच्छा, यूथ से ही आपको याद आएगा एक नेशनल यूथ डे भी होता है, राष्ट्रीय युवा दिवस, ये 12 जनवरी को होता है, स्वामी विवेकानंद जी की जयंती को। और 12 अगस्त को एक और दिवस हम मनाते हैं विश्व हाथी दिवस के रूप में, जिसकी भी थीम है प्रागैतिहासिक सौंदर्य, धार्मिक प्रासंगिकता और पर्यावरणीय महत्व को व्यक्त करना। आपको पता है भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट कब आया था? 1992 में। और भारत में अभी आपको 33 एलिफेंट रिजर्व मिलेंगे। सबसे लेटेस्ट 33 नंबर का आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश में, जो तराई एलिफेंट रिजर्व है। पहला हमारा जो पहला एलिफेंट रिजर्व था वो आपको झारखंड में मिलेगा, जिसे आप कहते हो सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व। तो ये तो 12 अगस्त के दो दिवस हमने देख लिए। अभी देख लिए, अभी अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट डेज मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। देखो, 1 अगस्त को 4 दिवस मनाए थे हमने, राष्ट्रीय पर्वतारोही दिवस, world wide web day, world lung cancer day और मुस्लिम महिला अधिकार दिवस यानी कि मुस्लिम वुमेन्स राइट डे। 3 अगस्त को इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे, 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस, 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस, 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस या इसे आप अगस्त क्रांति दिवस या क्विट इंडिया मूवमेंट डे कहते हो। 9 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी दिवस मनाया और 9 अगस्त को ही नागासाकी डे, अभी 10 अगस्त को वर्ल्ड लायन डे के रूप में मनाया था। और अभी ये 12 अगस्त वाले हमने दो दिवस मनाए, तो ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, मैं पहले से आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ, मुझसे रहा नहीं जा रहा कि कल आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ मैं लेकर के आ रहा हूँ। इसलिए आप देखोगे अभी जो आपकी टेस्ट 50 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज मैंने चलाई थी और जो रिवीजन वाला वीडियो है वो अपलोड नहीं हो पा रहा, आज अपलोड नहीं होगा क्योंकि कल मेरा पूरा दिन उसको बना गया। अभी उसमें आज भी काम बाकी है, तो बचा हुआ काम मुझे आज करना है, तो कल मैं वो चीज़ अपलोड करूंगा। आप में से नए स्टूडेंट नहीं पता होगा, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको पता है, क्योंकि आपकी जो भी चीज़ तैयार करनी है वो मुझे अकेले करनी होती है। मेरे पास दूसरे जो बड़े बड़े महारत चैनल्स हैं उनकी तरह टीम नहीं है कि मेरा हर कोई काम कोई दूसरा कर देगा, मुझे जाकर के सिर्फ पढ़ाना है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे ए टू जेड सारा काम मुझे करना पड़ता है, तो इसलिए मेरे पास टाइम नहीं बचता। बाकी कौन सी चीज़ है इसको थोड़ा सा सरप्राइज रखते हैं और कल रिवील करेंगे, तब मैं आपको बताऊंगा। और अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में यार एक बार शेयर ज़रूर कर देना। इतनी सी मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपका कोई स्टडी ग्रुप तो होगा, फ्रेंड सर्कल तो होगा ही सही किसी न किसी के, जिनके नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन जिनके है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर देना यार। इसमें आपका कोई पैसा कोई चार्ज नहीं कटता है, एक हेल्पिंग नेचर के जरिए आप कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि अपने सेशन से अपने वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो आप मेरी हेल्प कर सकते हैं। बाकी चलो अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे अभी हाल ही में सीजी राजगोपाल का निधन हो गया, वे क्या थे? वे एक लेखक थे। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता और प्रख्यात विद्वान और लेखक सीजी राजगोपाल का 93 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्हें हिंदी से मलयालम में श्री रामचरितमानस का अनुवाद करने के लिए साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार मिला था। श्री रामचरितमानस ये तो आपको पता है मूल रूप से हिंदी में लिखी गई है, किसने? तुलसीदास जी के द्वारा। अब निधन वाला ऑबिचुरी वाला प्रश्न आ गया, तो एक बार फिर चलो 2024 के जो भी इंपॉर्टेंट व्यक्तियों के हाल ही में निधन हुए इस साल, वो मैं आपको एक साथ यहाँ पे रिवाइज कराता हूँ, ध्यान से सुनना। एक तो आपको याद होगा अभी पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य का निधन हो गया, अभी लेटेस्ट हमने पढ़ा था उनके बारे में। बाकी देखो यामिनी कृष्णमूर्ति, इनका निधन हो गया, इनका संबंध किससे था? भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी। भरतनाट्यम ये तमिलनाडु से है, तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य क्लासिकल डांस है, और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। अंशुमान गायकवाड़ का निधन हो गया, इनका संबंध क्रिकेट से था। पंडित राजीव तारानाथ सरोदवादक थे। कमला बेनीवाल राजस्थान की पहली महिला मंत्री थी। सुशील मोदी बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री थे। सलाम बिन रज्जाक प्रसिद्ध उर्दू लेखक थे। पीटर हिग्स ब्रिटिश भौतिकी वैज्ञानिक फिजिसिस्ट थे, जिन्होंने हिग्स बोसोन पार्टिकल की खोज की थी। और पॉल अलेक्जेंडर अमेरिकी है, मतलब थे, निधन हो गया। The man in the iron lung के नाम से ये फेमस थे। और गजल गायक पंकज उधास का निधन हो गया। देश के सबसे बुजुर्ग टेस्ट क्रिकेटर दत्ताजी राव गायकवाड़ का निधन हो गया। भारत की पहली ओरल यानी कि मौखिक गर्भ निरोधक जो गोली आई थी उसका नाम सहेली था, आपको याद होगा। और उसकी खोज करने वाले जो डॉक्टर थे नित्या आनंद, उनका निधन हो गया। शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे का निधन हो गया, किराना घराने से संबंधित थी। और मुनव्वर राणा का निधन हो गया, मशहूर उर्दू गायक थे। तो ये 2024 के इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज है जिनका निधन हो गया, ध्यान में रखना। अगला देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे अभी किसे जुलाई महीने के लिए ICC women's player of the month चुना गया, तो आंसर होगा चमारी अट्टापट्टू को। तो अभी आईसीसी ने जुलाई महीने के लिए ICC women's player of the month किसे चुना है? चामरी या चमारी अट्टापट्टू कह दो आप। ये श्रीलंका की वुमेन्स क्रिकेट टीम की कप्तान है। और वहीं पुरुषों में अगर बात करें ICC men's player of the month किसे चुना तो इंग्लैंड के तेज गेंदबाज गस एटकिंसन को चुना है। तो महिलाओं में तो चामरी अट्टापट्टू और पुरुषों में इंग्लैंड के गस एटकिंसन। बाकी आईसीसी की बात करें, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ नौ में, हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। सीईओ जॉफ एलार्डिस है, ऑस्ट्रेलिया से हैं और चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से हैं। तो ध्यान रखना। और ये था आज का हमारा Current Affairs का सेशन। प्लीज कमेंट करके जो नए स्टूडेंट हैं जरूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा। सेशन अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, रेगुलर जरूर रहना, तभी आपको इन सब का फायदा मिलेगा। क्लास आपकी मिस नहीं होनी चाहिए, इतनी आप अपने आप से ईमानदारी रख लो। बिजी हो, सुबह नहीं ले सकते दिन में ले लो, दिन में ले सकते रात में ले लो, रात में ले सकते दूसरे दिन ले लो भाई, लेकिन छोड़ना नहीं है। बाकी इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम अपने चैनल पे, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाके crack exam चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि जब भी पीडीएफ या वीडियो कोई भी आता है, कोई भी बात होती है, तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलो भी कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन कर लेते हैं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो यहाँ पे हम 12 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन कर रहे हैं। पहला प्रश्न पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के एथलीट आयोग के दूसरे उपाध्यक्ष किसे चुना गया था? अभिनव बिंद्रा को। फिर पूछा अभी सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक कौन बने? अनुपम कपूर। और पेरिस ओलंपिक 2024 में पदक तालिका में कौन सा देश टॉप पे रहा? अमेरिका। और हिमाचल प्रदेश सरकार ने भी कौन सी योजना शुरू की? हिम उन्नति योजना। और कैबिनेट सचिव कौन बने हैं? टीवी सोमनाथन बन गए हैं राजीव गौबा की जगह। फिर पूछा अभी मेगा सैटेलाइट तारामंडल जी सिक्सटी को लॉन्च किया है चाइना ने। और भारत किस देश में यूपीआई भुगतान सेवा को शुरू करेगा? मालदीव। और भारत के पहले जीआई टैग आधारित अंजीर जूस का अभी निर्यात किया गया किस यूरोपीय देश को पहली बार? तो आंसर होगा पोलैंड। फिर पूछा भारतीय वायुसेना ने किसे अस्त्र मार्क वन मिसाइलों के उत्पादन की मंजूरी दे दी है? भारत डायनेमिक्स लिमिटेड। और आखिरी प्रश्न पूछा भारत सरकार ने पहली बार किस शाकनाशी सहिष्णु फसल की व्यावसायिक खेती को अनुमति दी है? तो एच टी बासमती चावल। तो चलो भी कल का होमवर्क प्रश्न भी देख लेते हैं और सेशन एंड करते हैं। अच्छा, कल भी लास्ट में प्रश्न ऐड नहीं हो पाया, पता नहीं दो दिन से लास्ट वाला क्वेश्चन हट कैसे जाता है। ठीक है, इसको मैं देखता हूं आज, आज आपको प्रश्न मिलेगा। ये रहा प्रश्न आपके सामने।